वागत है आप सभी का एको न्यू वीडियो पर देखिया एंपी वोड एक्जामनिशन के 10th का 2nd exam भी हो गया है यानि कि 10th के सभी बच्चे संस्कृत का एक्जाम देके भी आ चुके हैं अब संस्कृत जैसा subject कुछ बच्चों को पसंद आता है कुछ को पसंद नहीं आता है क् चुके बच्चों का पर अच्छा नहीं जाता है क्योंकि संस्कृत में काफ़ जदा मिश्टेक हो जाती है क्योंकि इसमें मातराय वगेरा इन सभी पर काफी ज्यादे धेन दिया जता है खेर आज का पर कहां से आया ता कैसा आया ता वो तो आप से भी कमेंट करके मैं अपना भी बताऊं तो मुझे भी थोड़ा सा देखना पड़ेगा अभी आप सभी अपनी तरफ से अपना एक्सप्रियेंश कर सकते हैं कि पेपर कैसा आयता कहा से पूछे गए तो अब्जेक्टिव कहा से आयते क्योंकि हिंदी का पेपर की बात करें तो आप सभी नहीं क पेपर कहां से आया हुआ था अब इससे होगा कि हिंदी का आपको समझ में आ गया कि परिक्षा पूछे जा रहे हैं संस्क्रित का भी आप कमेंट करके बताई देंगे आप बाकियो के कमेंट पड़ेंगे तो भी आपको समझ में आ जाएगा अब आगे के जो पेपर करके मैं आपको बताई दूगा कोई भी टीचर आपको बतादेगा पर एक्जाम आपने दिया है आपने पड़ाई किये पूरे सेशन में तो आपका भी यहां पर पॉइंट सुनना बनता है कि हैं आपके कहां से पेपर आया था कैसा आया था ज़िए करके बताएगा बाकि पेपर आउट हुआ था बेजे गया तो कुछ पेपर आते हैं जो कि आपको पता ही है टेंड़िघ्रम पर फॉरवड होते ही रहते हैं जो कि फरजी होते हैं पूरी तरीके से या तो वो पुराने पेपर होते हैं या फो बाकि बच्चे भी आएंगे एक्जाम देखे अगर करके रखिएगा एंपी वोड एक्जामनेशन से जोड़ी सारी अपडेट्स आप तक टाइम पर पहुंच जाएंगी